अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel ES Academy। तो भाई आज हम paper pattern को डिस्कस करेंगे, किस paper pattern के अकॉर्डिंग हमारे पास क्वेश्चंस आएंगे, क्या MODEL PAPER हमारे पास इशू हुआ है, क्योंकि न्यू paper pattern जो है वो हमारे पास board ने इशू किया है, तो हम उसको डिटेल में डिस्कस करेंगे किस सेक्शन में क्या क्या आएगा और कितने मार्क्स का आएगा। तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आपको ये सारी अपडेट को मिलती रहें। कोशिश करती हूँ कि आपके लिए वीडियोज़ को हेल्पफुल बनाऊँ। कीप वॉचिंग माय वीडियोज़। ये क्लास 10 की बहुत ज़्यादा मोस्ट अवेटेड वीडियो थी कि बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कि भाई paper pattern क्या होगा chemistry का, तो हम इस वीडियो में सब कुछ डिस्कस करेंगे, सेक्शन में क्या क्या आएगा और कितने मार्क्स का होगा वो सब कुछ भी डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो जैसा कि न्यू MODEL PAPER हमारे पास इशू हुआ है, उसमें हमारे पास chemistry में अगर हम देखा जाए तो 3 घंटे का ये पेपर होगा और टोटल मार्क्स अगर हम देखें तो ये भी 60 मार्क्स का पेपर होगा। पहले हमारे पास chemistry का 85 मार्क्स का पेपर होता था और 15 मार्क्स का हमारा प्रैक्टिकल होता था, लेकिन अब हमारे पास 60 मार्क्स की थ्योरी होगी। किस सेक्शन से कितना अटेम्प्ट करना है ये भी मैं आपको इस वीडियो में डिस्कस करूंगी। सेक्शन ए हमारे पास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, इसके अंदर हमारे पास mcqs होंगे 24 जिसके हमने आंसर करने होंगे, कोई भी एक्स्ट्रा चॉइस आपके पास नहीं होगी। आपने सारे ही mcqs अटेम्प्ट करने हैं और हर क्वेश्चन जो है वो 1 मार्क्स का होगा। हमने सारे ही ध्यान से इसको अटेम्प्ट करना है क्योंकि बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होके mcqs जो है वो शफल कर देते हैं, तो हमने शफल नहीं करने, बिल्कुल नंबर वाइज हमने आंसर करने हैं, वरना हमारे पास मार्क्स जो है वो डिटेक्ट हो जाएगा अगर एग्जामिनर को आंसर सही नहीं मिला। सेक्शन बी की बात करें तो सेक्शन बी में हमारे पास जो है वो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं। शॉर्ट क्वेश्चंस इस तरह से आ सकते हैं कि प्रॉपर्टीज डिस्कस करी जा सकती हैं, यूजेस पूछे जा सकते हैं, फॉर्मूला पूछा जा सकता है किसी भी एलिमेंट का, कंपाउंड का। और ये जो सेक्शन बी है वो हमारे पास 24 मार्क्स का होगा। हमने यहाँ पे टोटल 8 क्वेश्चंस को आंसर करना होगा और हर क्वेश्चन जो है वो 3 मार्क्स का होगा। अगर हमारा क्वेश्चन का आंसर ठीक होगा तो हमें 3 मार्क्स मिल जाएंगे, नहीं होगा तो उसके अकॉर्डिंग ही हमारे आंसर जो है वो गलत हो जाएंगे। सेक्शन सी हमारे पास है डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन यानी कि लॉन्ग क्वेश्चन। टोटल मार्क्स जो हैं वो इसके 12 हैं। हमने टोटल 2 लॉन्ग अटेम्प्ट करने होंगे जिसके मार्क्स जो हैं वो 12 होंगे। एक क्वेश्चन 6 मार्क्स का होगा। I hope कि आपको ये वीडियो समझ आई होगी, हेल्पफुल रही होगी। यहाँ पे मैंने तीनों ही सेक्शन के डिटेल में आपको यहाँ पे मार्क्स बता दिए हैं। तो please like my video, share my videos and subscribe my channel. Thank you.